आप में से ज़्यादातर लोगों ने Google maps का इस्तेमाल किया होगा और हो सकता है आपने नोटिस किया होगा कि India की सैटेलाइट इमेजरी अगर आप कोई बाहरी देशों के साथ में कंपेयर करो तो कंपैरेटिवली थोड़ी ब्लर नजर आती है। अगर आप यूएई को देखो, यूएसए को देखो, यूरोप की कोई कंट्री या कोई और देश, हमारे देश के अंदर इतनी ज़्यादा क्लियरिटी हमें images में नहीं दिखती। तो ऐसा क्यों है, इसी के बारे में आज हम जानेंगे। अगर आप ये नहीं समझ पा रहे हो कि मेरा ब्लर से क्या मतलब है, तो अगर आप ये देखते हो तो आपको पूरी तरीके से चीज़ें समझ में आ जाएगी। ये हमारे देश के अंदर का एक फुल्ली जूम्ड लोकेशन है। यहाँ पर आप डिटेल्स देख लीजिए रोड में, कार में, और ऐसे ही कुछ और लोकेशंस हम देख सकते हैं जहाँ से हमें आइडिया आ जाएगा कि India के अंदर की सैटेलाइट इमेजरी कितनी क्लियर है। अभी हम एक दूसरे लोकेशन पर जाकर देखते हैं। यहाँ पर आप कंपेयर कीजिए कि कार्स, रोड्स, बिल्डिंग डिटेल्स, ये सारी चीज़ें किस तरीके से अलग नजर आती है और इनमें ज़्यादा डिटेल्स है। ये रहे कुछ और एग्जाम्पल images. India में satellite view में कम डिटेल्स होने के पीछे दो मेन रीजंस है, जिसमें से सबसे पहला और इंपॉर्टेंट रीजन है हमारे देश के अंदर का कानून या लॉ। दरअसल India में प्राइवेट कंपनीज को मैक्सिमम जनरल यूज के लिए एक लिमिट सेट की गई है रेजोल्यूशन की, और इस रेजोल्यूशन में मैक्सिमम परमिसिबल पिक्सल साइज है वन मीटर स्पेशियल या वन मीटर जीएचडी या ग्राउंड स्पेशियल डिस्टेंस। मतलब सैटेलाइट जो फोटो दिखाएगा उसमें सबसे छोटा पिक्सल जो हमें बताया जा सकता है उसके ग्राउंड पर एक्चुअल जमीन पर size one metre by one metre की होगी। और ये भी दोस्तों मैक्सिमम परमिटेबल रेजोल्यूशन है। कुछ कुछ जगहों पर इससे भी कम रेजोल्यूशन ही परमिट किया जाता है। अब ये रेजोल्यूशन है क्या? कोई भी इमेज छोटे छोटे स्क्वायर से बनती है और कई सारे स्क्वायर्स बनने के बाद में एक इमेज बनती है। जितने ज़्यादा ये छोटे स्क्वायर्स होंगे उतनी ज़्यादा डिटेल हमें इमेज में नजर आएगी। जैसे आप यूट्यूब पर 720p, 1080p देखते हो, जिसके वजह से वीडियो की क्वालिटी आप इंप्रूव कर सकते हो और उसमें रेजोल्यूशन कहा जाता है। यानी वो जो वीडियो का वर्टिकल भाग होगा उसके अंदर 720 स्क्वायर्स होंगे या फिर 1080 स्क्वायर्स। नॉर्मल फोटोज में तो ये स्क्वायर्स बहुत छोटे होते हैं, आप अपनी आंखों से देख भी नहीं सकते, जबकि सैटेलाइट इमेजरी इतने बड़े स्केल पर होने के कारण इनके पिक्सल साइज कुछ सेंटीमीटर से लेके कई मीटर चौड़े हो सकते हैं। India में कई साल पहले जब सैटेलाइट मैप्स का चलन शुरू हुआ, यहाँ पर जनरल पब्लिक को भी सैटेलाइट मैप्स अवेलेबल होना शुरू हो गए। तब गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि सिक्योरिटी रीजंस की वजह से पूरी की पूरी जनता को और कंपनीज को स्पेशली हाई रेजोल्यूशन इस्तेमाल करने के लिए देना सही नहीं हो सकता है, और one metre pixel spatial resolution order set किया गया सारी की सारी प्राइवेट कंपनीज के लिए। यानी अगर कोई ऐसा सैटेलाइट भी है जो इससे ज्यादा डिटेल्स निकाल सकता है, और ऑब्वियसली कई सारी प्राइवेट कंपनीज और खुद की हमारी गवर्नमेंट के पास में ऐसे सैटेलाइट्स है जो वन मीटर से भी बहुत ज्यादा छोटे पिक्सल्स वाले images निकाल सकते हैं हमारे ग्राउंड लेवल पर, फिर भी उन्हें वर्चुअली रिस्ट्रिक्ट किया जाता है और बाद में आर्टिफिशियली ब्लर किया जाता है वन मीटर जीएचडी तक रेजोल्यूशन बताने के लिए। अब ये किया इसलिए जाता है ताकि हमारे देश के अंदर जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट्स है रोड नेटवर्क्स है और कुछ सेंसिटिव एरियाज है, उन्हें प्रोटेक्ट किया जा सके। ज्यादा रेजोल्यूशन होने से स्टार्टिंग में ये कंसर्न कई सारी गवर्नमेंट्स को था कि इसका गलत फायदा कई लोग उठा सकते हैं, चाहे वो स्पाइंग के लिए हो, टेंस सिचुएशंस के दौरान हो या कोई दूसरी बातें। और ये दोस्तों ना सिर्फ India के लिए कंसर्न था, लेकिन सिमिलर रूल्स ऑलमोस्ट दुनिया भर के सारे के सारे देशों में सेट किए गए थे, चाहे वो डेवलप देश हो या डेवलपिंग। लेकिन बाय टाइम जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती गई और सैटेलाइट इमेजरी का यूज बढ़ता गया, ना सिर्फ मैप्स के हिसाब से लेकिन कई सारी दूसरी चीजों में भी सैटेलाइट मैप्स का इस्तेमाल जब होना शुरू हुआ, तब इंडस्ट्री से डिमांड आना शुरू हो गई कि गवर्नमेंट रेजोल्यूशन बढ़ाए। और कई देशों ने जिन्होंने 2 मीटर जीएचडी, 3 मीटर जीएचडी से शुरू किया था, उन्होंने हर 2 या 3 साल या मैक्सिमम 4 साल में अपने रेजोल्यूशंस अपडेट करते हुए सिक्योरिटी के लिए दूसरे रीजंस ढूंढते हुए आज ज्यादा रेजोल्यूशन परमिट कर दी है। जबकि हमारे देश में आखिरी बार अपडेशन 11 साल पहले हुआ था और उसके बाद में अब तक इसे अपडेट नहीं किया गया है। दोस्तों जो हमारे अंदर राइड हेलिंग कंपनीज है, लॉजिस्टिक्स कंपनीज है, कई सारी सर्विंग कंपनीज है, उन्हें आज दिक्कतों का सामना करना पड़ता है क्योंकि India में रेजोल्यूशन इतना गवर्नमेंट देने के लिए तैयार नहीं है और इनके द्वारा ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि फोर्स किया जा रहा है एज ऑफ now government को कि वो परमिशन दे दे एटलीस्ट हाफ मीटर जीएचडी की। और गवर्नमेंट के द्वारा अगर ये रूल पास कर दिया जाता है तो देश में हमें आने वाले कुछ समय में और ज़्यादा क्लियरिटी के साथ में मैप्स दिखना शुरू हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों ब्यूरोक्रेसी के कारण अभी बहुत जल्द ऐसा कुछ होना हमें पॉसिबल नहीं लगता है और देखते कब तक ये पहली वाली दिक्कत सॉल्व हो पाती है। दूसरा एक बहुत बड़ा फैक्टर आता है प्लेन इमेजिंग से रिलेटेड। दोस्तों ज्यादातर जो इंपॉर्टेंट सिटीज दुनिया भर में मौजूद है, गूगल या गूगल के डेटा प्रोवाइडर्स प्लेन्स के जरिए उनकी इमेजिंग करते हैं, यानी सैटेलाइट्स के बजाय एरोप्लेन्स जिनके अंदर कई सारे इक्विपमेंट्स लगे होते हैं वो सिटीज के ऊपर उड़कर उनकी डिटेल्ड इमेजिंग करते हैं। और इसके वजह से कई सारे दूसरे शहर जहां पर परमिशंस ऑलरेडी दे दी गई है, वहां पे सिटीज में आपको बहुत ही ज्यादा क्लैरिटी नजर आती है क्योंकि वहां पर ना सिर्फ सैटेलाइट बल्कि प्लेन्स का भी इस्तेमाल किया गया है। जबकि India में रूल्स वगैरह के कारण हमारे यहाँ पर प्लेन्स का इस्तेमाल करना काइंड ऑफ मना है और करने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा परमिशंस की ज़रूरत है, जिसके कारण कोई भी इमेजिंग कंपनी, गूगल या उनके डेटा प्रोवाइडर्स प्लेन्स का इस्तेमाल करते ही नहीं है India में और सिर्फ और सिर्फ सैटेलाइट इमेजरी पर वो डिपेंडेंट है। और इसके वजह से आपको ये डिफरेंस नजर आता है हमारे देश के अंदर दिख रही सैटेलाइट इमेजरी में, जबकि कंपैरेटिवली अगर आप सेम जूम करें किसी दूसरे बाहरी शहर के अंदर। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आ गया होगा, अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना और मिलेंगे अगले वीडियो में।